नमस्कार दोस्तों मैं हूँ संदीप कुस्वा और लोक्तन न्यूज में आपका स्वागत है निकाई चुनाओ के बाद जनपत अध्यक्ष के लिए आज चुनाओ हो रहें बढ़वानी जिले में साथ जनपत के लिए आज चुनाओ जारी है चुनाओ को लेकर जनपत पंचायत के बाहर लगातार घहमासान मचावा है इस वक्त मैं मुझूद हूँ सेंद्वा जनपत पंचायत के बाहर जहाँ पर गेट से जनपत सदस्यों को अंदर ले जाने को लेकर कई बार यहाँ पर घहमा घहमी का माहूल बना है किसी भी सदस्यों के अलावा अन्य किसी को भी अंदर नहीं जाने दिया जा रहा है आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस प्रकार भारी पुलीस बल भी यहाँ पर लगा हुआ है और बड़ी संख्या में भाजपा, कॉंग्रेस के कारीकरताओं जैस के कारीकरता भी यहाँ पर मोजूद है जन्पर सदस्यों को अंदर हाल में ले जाने देने को लेकर लगातार विवात भी हो रहे हैं पुलिस बल सजग है और बड़ी संख्या में यहां पर भारी फोर्स लगाया गया है लोगों को रोका जा रहा है और किसी को भी अंदर नहीं आने दिया रहा है कुछ देर पहले यहां पर सेंद्व विधायक भी अंदर जाने का प्रयास कर रहे थे जिनके बाद भाजपा कारी विरोज जताया जिससे उन्हें नहीं जाने दिया गया भारी पुलिस बल तेना दे रिटर्निंग आफिसर खुद यहां पर तेना दे हडियोपी मोजूद है बड़ी संख्या में यहां पर बल लगाया गया है वहीं आप देख सकते कि एक और भाजपा की कारी करता बड़ी स अध्यक्ष बनाने के लिए लगी हुई है और जो तोड़ करें फिलाल गहमा गहमी का माहूल है बड़ी मातरा में पुलिस फोर्स लगाया गया है और यहां पर कुछी देर में जो है अध्यक्ष का चुनाव संपन्न होगा इस वक्त जनपत पंचायत के बाहर काफी गहमा ग क्प्रेस की गाड़ी में इस कार पर मिलेकर आ आया गया जिसे अंदर ले जाने के दोरान भाजपा वा काम जएकरेर्स कारता है और यहाँ पर बड़ी गहमा गहमी हुई पुलिस को यहां पर लाटी-चार्ज करना पड़ा हल्का लटी चार्ज किया गया और लोगों को यहां से दूर किया गया काफी गहमा गहमी और विवादों के बीच जनपा सदस्य को अंदर भीजा गया है और अब चुनाओ प्रिक्रिया सुरू होने वाली है और यहां पर देख सकते हैं कि काफी गहमा गहमी का माहल है पुलिस के झाल झाल